गुझाने सबस्टों ने ये कहा कि ये सरकार बेज़भाव कर रही है ये सरकार हिंदू और मुस्लिम कर रही है कुछ ने कहा कि हम देश के टुकड़े करने चाहते हैं बहुत कुछ कहा गया और यहां से भार बहुत कुछ बोला जाता है काल्पनिक भाई पादा करने के लिए पूरी शक्ति लगा दी रही है और वो लोग बोल रहा है जो देश के टुकड़े टुकड़े करने वालों के बगल में खड़े हो करके देश के टुकड़े टुकड़े करने वालों के बगल में खड़े हो करके जो लोग फोटे खिचवाते हैं दसकों से पाकिस्तान यही भाषा बोलता आया है पाकिस्तान यही बाते कर रहा है भारत के मुसल्मानों को भरकाने के लिए पाकिस्तान ने कोई कसर छोड़ी नहीं है भारत के मुसल्मानों को गुमरा करने के लिए पाकिस्तान ने हर खेल खेले है हर रंग दिखाए है और अब उनकी बात चलती रही है पाकिस्तान की बात बढ़ नहीं पा रही है तब जब महरानूं की जिनको इंदुतान की जनता ने सत्ता के सियासन से घर भेज दिया वे आज उस काम को कर रहे हैं जो कभी ये देश सोच भी नहीं सकता हमें याद दिलाए जा रहा है कि क्वीट इंडिया का नारा देने वाले जहिन का नारा देने वाले हमारे मुस्लिम ही थे दिक्कत यही है कि कॉंग्रेस और उसकी नजर में ये लोग हमेशा हैं सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम से हमारे लिए हमारी नजर में वो भारती है हिंदुस्तानी है कॉंग्रेस के एक नेता का कल गोषणा पत्र सुना उन्होंने गोषणा की है कि छे महिने में मोधी को डंडे मारें गया और ये बेबा सही हैं कि ये काम जड़ा कठीन है तो तयारी के लिए छे मेने तो लगते ही है तो छे मेने का समय तो अच्छा है लेकिन मैं भी छे मेने में ताई किया हूँ कि रोज सुरेन बसकार के संख्या बढ़ा दूँगा ताकि अब तक करीब 20 साव से जिस प्रकार की गंदी गालिया सुन रहा हूँ और अपने आपको गाली प्रूप बना दिया है छे महेने ऐसे सुनिनमस्कार करूँगा कि मेरी पीट को भी हर डंडे जलने की ताकरवाला बरादा तो मैं आभारी हो कि पहले से एनाउंस कर दिया गया है तो मुझे ये 6 महिना आप एक्सेसाइट बढ़ाने का टाइप दिलेगा मानिया जगी मानिया जगी मानिया जगी मैं 30-40 मिनिट से बोल रहा था लेकिन करंट पहुंचे पहुंचे इतनी देर लगी अगर रहना चाहते हैं हर जानकारी से अपडेट तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले प्लीज प्लीज और बेल आगर ना बाना एक दम ना भूले नियू सिक्षा नोकरी ट्रेक्रानलोजी से जूड़ी सारी खबरे वो ट्रीक सिर्फ यूथ मुकाम